Friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इस वीडियो में blouse के शोल्डर जो है वो कैसे निकालने हैं ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो आप पूरा देख लो। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब देखिए, जो नए सिलने वाले हैं, जैसे हमें तो पता है यहाँ से यहाँ तक हम शोल्डर नापेंगे तो हमारा शोल्डर निकल जाता है, लेकिन क्या हो जाता है जो नए सिलने वाले होते हैं उनको ये पता नहीं चल जाता है किस कभी-कभी क्या हो जाता है, गला इस तरह से रखेंगे तो थोड़ा सा शोल्डर हमारा इस तरह से हो जाएगा तो हमारा शोल्डर ज़्यादा निकलेगा, फिर जब हम blouse सिलेंगे तो शोल्डर हमारा गिरता है। तो यहाँ पे कभी-कभी इस तरीके से गला रखेंगे तो शोल्डर हमारा कम आता है, तो फिर हम आपकी blouse की फिटिंग जो है वो नहीं बैठेगी। तो यहाँ पे मैं बहुत ही सिंपल तरीके से आपको शोल्डर कैसे निकालना है ये मैं बताऊंगी। अब देखिए, जब हम छोटा नाप होता है, जैसे 28-30 इंच का नाप होता है, चेस्ट का नाप 28-30 इंच का होगा तो आपको सवा दो इंच पे 32 इंच तक आपको सवा दो इंच पे गला रखना है। उसके बाद जब हम यहाँ से नापते हैं, ये देखिए यहाँ पे हमारी जो स्लीव जॉइंट हुई है यहाँ से यहाँ तक नापेंगे तो यहाँ पे हमारा जो शोल्डर है वो निकल जाता है। तो ये शोल्डर आया हमारा 11 इंच। अभी ये शोल्डर 11 इंच आया है तो हमें परफेक्ट शोल्डर निकालना है। तो हमें क्या करना है, जैसे 32 से आगे आपका गला होगा, 32 से आगे चेस्ट का नाप होगा आपका, जैसे 34 इंच, 36 इंच, 38 इंच आपका चेस्ट का नाप होगा, तब आपको 2.5 इंच पे गले की चौड़ाई रखनी है। 2.5 इंच पे गले की चौड़ाई रखने के बाद आपको क्या करना है, ये जो शोल्डर होता है ये शोल्डर को नापना है। ये देखिए यहाँ पे आपको शोल्डर नापना है, ये आता है हमारा 2.5 इंच। अभी ये 2.5 इंच आता है तो आगे के साइड में हमारा पाइपिंग में थोड़ा सा सिलाई के लिए चला चला जाता है, तो क्वार्टर इंच हमने इस साइड में लिया और क्वार्टर इंच हमने इस साइड में लिया, यानी कि सवा तीन इंच। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, शोल्डर जो है सवा दो इंच पे गला रखने के बाद या 2.5 इंच पे गला रखने के बाद आगे का हिस्सा जो है शोल्डर जो रखेंगे वो सवा तीन इंच पे रखेंगे। क्योंकि क्या हो जाता है, जब भी हम परफेक्ट शोल्डर निकालना चाहते हैं, किसी किसी की शोल्डर पट्टी जो होती है वो बहुत ही कम होती है, किसी किसी को एकदम ब्रॉड शोल्डर पट्टी होती है। तो यहाँ पे आपको शोल्डर निकालना जैसे दिक्कत हो जाती है, जब हम शोल्डर इस तरीके से निकालेंगे तो यहाँ पे हमारा गला निकालने के बाद कभी शोल्डर ज़्यादा आता है कभी कम आता है। तो ये परफेक्ट शोल्डर लाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, जब हम छोटा नाप होगा तो सवा दो इंच पे गले की चौड़ाई रखनी है और उसके आगे जैसे चौंतीस, छत्तीस, अड़तीस इंच का आपका चेस्ट का नाप होगा तो आपको शोल्डर इस तरीके से नापेंगे तो आपकी जो शोल्डर पट्टी है वो परफेक्ट निकलेगी, ये इसमें कोई कम ज़्यादा नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, ये जितना हमारा 2.5 इंच आता है तो इसको आपको बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि ये देखिए यहाँ पे आपको अंदर के साइड में इतना सिलाई में चला गया है। यहाँ पे हमारी स्लीव जॉइंट होती है और इस साइड में हमारी पाइपिंग आती है। तो इसे आपको क्या करना पड़ता है, इसे बढ़ाकर लेना पड़ता है। तो कम से कम आधा इंच आपको इसमें मिलाना है, क्योंकि कभी-कभी सिलाई में भी जिनका ज़्यादा जाता होगा तो आप अपने हिसाब से थोड़ा सा बढ़ाना, थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ाना है, लेकिन यहाँ पे आप आधा इंच लेंगे एक्स्ट्रा तो भी चल जाता है। क्वार्टर इंच इस साइड में हमारा पाइपिंग बनाने के लिए चला जाता है और क्वार्टर इंच जो है यहाँ पे आपका जो स्लीव ज्वाइन करने के लिए चला जाता है। तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है, जब भी आप शोल्डर का नाप निकालोगे, जो नए सिलने वाले हैं उनके लिए ये बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। तो यहाँ पे आप इस तरीके से ये नाप जो है वो निकाल सकते हैं। और जो रेगुलर सिलते हैं उनको पता है इसे ये चेस्ट का नाप इतना है, ये शोल्डर इतना आना चाहिए, क्योंकि क्या हो जाता है जो नए सिलने वाले होते हैं उनके लिए ही ये शोल्डर निकालना थोड़ा सा शोल्डर ठीक से नहीं निकाल पाते, इसीलिए वो तरीका मैंने आपको बताया है। और जो रेगुलर सिलते हैं उनके लिए ये इस तरीके से यहाँ पे स्लीव जॉइंट हुई है, यहाँ तक दूसरे स्लीव्स तक आपको नाप लेना है। जितना आपका शोल्डर आता है शोल्डर का हाफ हमें करना पड़ता है। ढाई इंच पे गले की चौड़ाई रखी तो आपको साढ़े पाँच इंच पे गला या छः इंच पे जो भी आपका शोल्डर आता है उसका हाफ करके आपको शोल्डर लेना है, उसमें कुछ बढ़ाना नहीं है। जैसे कोई बोलते हैं कि हमने शोल्डर लिया, शोल्डर में हमें सिलाई में आधा इंच या कुछ बढ़ाना, ऐसा कुछ नहीं करना है। सिर्फ आपको यहाँ से यहाँ तक नापना है, जितना हमारा शोल्डर आता है वहाँ पे आपको उसका हाफ करना है। वो सिलाई में जाके भी हमारा शोल्डर जो है वो एकदम परफेक्ट आ जाता है। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको शोल्डर जो है, शोल्डर को कैसे नापते हैं ये मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। अब इसमें जो भी आपको समझ में नहीं आया होगा आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के फिर से आपको समझाऊंगी। तो वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।